नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज मैंने बच्चों के लिए एक स्टोरी तैयार की है। lockdown में घर में रहते हुए बच्चों के लाइफस्टाइल में काफ़ी चेंजेस आए हैं, तो इस वीडियो के ज़रिए मैंने उनकी हेल्प करने की कोशिश की है। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। एक बार की बात है, शब्द नाम के एक लड़के के साथ बड़ी अजीब बात हुई। उसके सारे दांत उससे नाराज़ हो गए। सभी दांत शब्द के मुंह से निकलकर बाहर जाने लगे। शब्द का मुंह तो खाली हो गया। दांतों को शब्द के मुंह में रहते हुए कई साल बीत गए थे। ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ था।
शब्द ने घबरा के अपने मुंह में जीभ फेरी। दांतों के बिना तो शब्द का मुंह नानी के मुंह जैसा हो गया था। दांत तो ठीक तरह बोलने में सहायता करते हैं। दांत न होने की वजह से नानी कई शब्दों का उच्चारण भी ठीक नहीं कर सकती थी। नानी तो खाना भी चबा के नहीं खा सकती थी। यह सब सोच के शब्द बहुत घबरा गया। उसने अपने दांतों को आवाज़ लगाई, मेरे यारो रुको, इस तरह गुस्सा होकर कहाँ जा रहे हो? बस अब हम तुम्हारे मुंह में नहीं रह सकते, एक दांत ने यह बात साफ साफ कही। पर मेरा मुंह तो तुम्हारा घर है, शब्द ने कहा। हाँ, हमें पता है, सभी दांत बोले। एक चपटे आकार के दांत ने कहा, देख, हम तेरे सेवक हैं, पर अब हम तेरी देखभाल करने के लायक नहीं रहे। अगर हमारी सेहत अच्छी होगी तभी तो हम अपना काम ठीक ढंग से कर सकेंगे। तुम अच्छे भले तो दिख रहे हो, ऐसा शब्द ने कहा। तो फिर उस चपटे दांत ने कहा, नहीं, हम ठीक नहीं हैं। तभी नुकीले आकार के दांत ने उसे समझाते हुए कहा, तू हमारी सफाई ठीक ढंग से नहीं करता। कम से कम दो बार ब्रश तुझे ज़रूर करना चाहिए, एक बार सुबह उठकर और दूसरी बार रात के खाने के बाद। तभी सभी दांत मिलकर बोले, कुछ खाने के बाद गार्गल भी ज़रूर करना चाहिए। भोजन के छोटे छोटे टुकड़े कई बार दांतों में ही फंसे रह जाते हैं। अगर दांत साफ नहीं करेंगे तो दांतों की चमक भी खराब होती है, मसूड़ों में पस पड़ सकती है, बदबू आने लगती है और दांतों को कीड़ा भी लग सकता है। तो फिर किस तरह इन दुश्मनों से बचा जा सकता है? शब्द ने फिक्रमंद होते हुए पूछा। दांतों ने कहा, दुश्मनों को मारने के लिए दांतों की सफाई बहुत ज़रूरी है और साथ ही कसरत भी। अपनी चिंता भूलकर शब्द हंसने लगा, ये कैसे हो सकता है? कसरत करने के लिए अब क्या दांत हॉकी या फुटबॉल खेलेंगे? दांतों ने जवाब दिया, कुछ सख्त पदार्थ खाने से हमारी कसरत होती है। दांतों को मजबूत करने के लिए सेब, गन्ना, मूली, गाजर और शलगम आदि खाने चाहिए।
यह सुनकर शब्द रोने लगा। उसने अपने दांतों का कभी पूरा ख्याल नहीं रखा था। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। माफ़ी मांगते हुए वह बोला, दूध जैसे सफ़ेद सफ़ेद और प्यारे प्यारे दांतों, अब मुझसे नाराज़ मत हो। अब से तुम्हारा घर हमेशा साफ सुथरा और खुशबूदार होगा। दांत भी फूलों की तरह हंसकर बोले, यह तो बहुत अच्छी बात है, पर अब बहुत देर हो चुकी है। हम चाहकर भी उस जगह वापस नहीं जा सकते। इतना कहकर सभी दांत वहां से जाने लगे। शब्द भी उनके पीछे दौड़ने लगा। हड़बड़ाहट में उसका पैर फिसल गया और अचानक उसकी आंख खुल गई। वह सपना देख रहा था। उसने तुरंत अपने मुंह में जीभ फेर कर देखा, सभी दांत सही सलामत थे। उसने घड़ी की ओर देखा, सुबह हो गई थी। वह उठा और अच्छे से ब्रश पर पेस्ट लगाकर दांत साफ करने लगा। शिक्षा। हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि मुंह की सफाई दांतों की सफाई के बिना अधूरी है। धन्यवाद।